नमस्कार, मैं हूं Vijau vidrohi. आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। अगले 8-10 मिनट आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। आज ईडी की चर्चा होगी और एक साध्वी की चर्चा होगी। बड़ा दिलचस्प हो गया है राजस्थान का चुनाव। एक साध्वी है अनादि सरस्वती, वो BJP का दामन छोड़कर congress का हाथ थाम लिया है। आप कहेंगे संत तो मोह माया से ऊपर होते हैं, संत के लिए क्या BJP क्या congress, लेकिन जब सियासत करनी हो तो संतों को भी संतई छोड़नी पड़ती है, कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है। तो उत्तर अजमेर की एक सीट है विधानसभा, जिस पर साध्वी अनादि सरस्वती की नज़र थी। BJP ने टिकट दिया नहीं तो वो congress का पाले में आ गई हैं। congress बहुत संभव है उनको टिकट दे देगी, और congress क्यों नहीं टिकट देगी। एक तरफ जहां योगी आ रहे हैं, गहलोत पर एंटी हिंदू होने का आरोप लगा रहे हैं, तालिबानी सरकार टाइप की घोषणा कर रहे हैं, तो ऐसे में एक साध्वी, महिला साध्वी, अगर वो आकर कहती है कि गहलोत गो गंगा गायत्री गीता से हिंदू हैं, तो ये तो बहुत बड़ी क्लीन चिट हो गई। वो भी महिला, महिलाओं का महिलाओं पर तो असर ज्यादा होगा ना। और राजस्थान में वैसे भी 5 करोड़ 20 लाख में से 2 करोड़ 53 लाख महिलाएं हैं वोटर, और 2 करोड़ 73 लाख पुरुष हैं, लेकिन महिलाएं पुरुषों के मुकाबले ज्यादा संख्या में वोट देती हैं। पिछली बार भी विधानसभा चुनाव में करीब 74% मतदान हुआ था, जिसमें महिलाओं ने 1.18% पुरुषों के मुकाबले ज्यादा वोट दिए थे। एक तरफ महिलाओं के लिए रोजगार की बात, महिलाओं को 10,000 रुपया हर साल देना, परिवार की मुखिया को 500 रुपये में सिलेंडर, 100 यूनिट बिजली मुफ्त, बसों में यात्रा मुफ्त, और एक और महिला प्रियंका गांधी के जरिए गारंटी कार्ड बंटवाना और गारंटी देना, प्रियंका को गारंटी के तौर पर आगे रखकर, तो गहलोत लगता है कि महिला कार्ड खेल रहे हैं और बड़ी स्मार्टनेस से महिला कार्ड खेल रहे हैं। योगी मोदी के हिंदुत्व का क्या तोड़ निकाल लिया है एक तरह से साध्वी अनादि सरस्वती को congress में लाकर, ये एक बड़ा सवाल है। सबसे इंटरेस्टिंग है कि तिजारा में योगी आदित्यनाथ आए थे, वहां से BJP के तरफ से एक संत हैं, मठाधीश हैं, बाबा बालकनाथ, जो स्वामी रामदेव के चेले कहलाते हैं। उनके खिलाफ इमरान नाम का एक मुस्लिम उम्मीदवार congress ने उतारा है। अब साध्वी प्रचार करने जाएंगी तो वो बाबा बालकनाथ के खिलाफ प्रचार होगा या मुस्लिम उम्मीदवार के पक्ष में प्रचार होगा। और ऐसे में जितने तर्क योगी आदित्यनाथ देकर जाएंगे या दूसरे नेता, वो सब क्या धरे रह जाएंगे, बड़ा सवाल है। इसी तरह एक और सीट है पोखरण की, congress के साले मोहम्मद हैं, गाजी फकीर के बेटे, और उनके सामने हैं महंत प्रेम प्रतापपुरी BJP के, पिछला चुनाव में वो पिट गए थे, इस बार फिर मैदान में है। और वहां पर आप इमेजिन कीजिए, सिर्फ इमेजिन कीजिए कि साध्वी अनादि सरस्वती का दौरा होता है तो क्या मंजर होगा। अगर एक महिला साध्वी कहेगी कि congress गो हत्या में यकीन नहीं करती, वो अगर आंकड़े गिनाएगी कि लंपी के समय एक गाय की मौत पर 40,000 रुपये दिए गए, वो अगर कहेंगी कि 3,000 करोड़ रुपए की कामधेनु बीमा योजना गहलोत सरकार शुरू करने वाली है, अगर वो ये कहेगी कि गो रक्षा के लिए और गोधन के लिए 500 करोड़ रखे गए हैं, अगर वो कहेगी कि गहलोत सरकार सत्ता में आई दोबारा से तो 2 रुपये किलो के हिसाब से गोबर खरीदेगी, अगर वो ये कहेंगे कि पुजारियों का मानदेय गहलोत सरकार ने बढ़ाया है, तो क्या इस पर लोग यकीन नहीं करेंगे? एक अपने आप में एक बड़ा सवाल उठता है। इस पर और भी बात की जा सकती है, लेकिन एक और इंटरेस्टिंग बड़ी दिलचस्प खबर हुई है। ईडी राजस्थान में छापे मार रही है। अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को दिल्ली बुलाकर पूछताछ की गई है। गोविंद सिंह डोटासरा जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनके बेटों की से भी पूछताछ की बात चल रही है और बीच बीच में रुक रुक कर इधर उधर छोटे बड़े छापे पड़ रहे हैं। लेकिन अब ईडी पर ही छापा मार दिया, ईडी पर ही छापा पड़ गया। ईडी तो गंगा की तरह पवित्र मानी जाती थी, लेकिन उनके दो अधिकारियों को राजस्थान सरकार का जो एंटी करप्शन ब्यूरो है, भ्रष्टाचार निरोधक विभाग, उसने पकड़ लिया, रंगे हाथ पकड़ लिया। 15 लाख रुपए की रिश्वत लेते पकड़ लिया। चिट फंड कंपनी के में किसी घोटाले का में गिरफ्तारी नहीं करने की एवज में 17 लाख रुपए मांगे गए थे, तो 15 लाख रुपया एक शख्स लेकर गया जिसने ट्रैप कर लिया और दो लोगों को, ईडी के दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया है एसीबी ने। तो सर मुंडाते ही एक ओले पड़ गए। कुल मिलाकर ईडी का अब क्या होगा? लोग वैसे भी कह रहे थे कि ईडी प्रधानमंत्री मोदी के निर्देश पर चलती है, तो अब क्या लोगों का विश्वास ईडी पर से और ज्यादा उठ नहीं जाएगा? क्या और ज्यादा संदेह की नजर से ईडी को नहीं देखने दिया लगेंगे लोग कि साहब ये गिरफ्तार करने की धमकी देते हैं और फर्जी मामले कहीं ना कहीं बनाने की शायद कोशिश करते हैं, और देखिए गिरफ्तार नहीं करने की एवज में 15 लाख 17 लाख की रिश्वत मांग ली। केजरीवाल को ईडी ने बुलाया तो उन्होंने जाने से इनकार कर दिया, कहा कि ये गैर कानूनी है, मैं नहीं जाता, आपको जो करना है कर लो, मैं चुनाव प्रचार में जा रहा हूँ। इससे पहले हेमंत सोरेन को भी बुलाया था तो उन्होंने भी जाने से इनकार कर दिया था। अभिषेक बनर्जी को ज़रूर, जो ममता बनर्जी के भतीजे हैं, उनको 2-3 बार ईडी ने तब तब बुलाया जब जब उनका कुछ काम था। एक बार इंडिया की मीटिंग होनी थी, इंडिया पॉलिटिकल फ्रंट की, तब बुला लिया गया। एक बार दिल्ली में मनरेगा और दूसरी जो योजनाएं उसमें सरकार केंद्र का पैसा पूरा हिस्सा नहीं मिलने के विरोध में एक भारी विरोध प्रदर्शन होना था, उससे ठीक पहले बुला लिया गया था।
ताकि प्रदर्शन को फीका किया जा सके। फिर कुछ लोग कहते हैं कि साहब गुजरात में ईडी क्यों नहीं दिखती, महाराष्ट्र में जब से BJP एनसीपी के एक धड़े और शिवसेना के एक धड़े की सरकार बनी है तब से ईडी वहां क्यों दिखाई नहीं देती, कर्नाटक में पहले ईडी क्यों दिखाई नहीं देती थी। व्यापम इतना बड़ा घोटाला हुआ शिवराज सिंह की सरकार के समय मध्य प्रदेश में, ईडी क्या दिखी क्या? योगी जी के जो बुलडोज़र राज है उसमें बुलडोज़र तो चल रहे हैं, लेकिन ईडी कहीं दिखाई दी क्या? या कि फिर BJP के नेता क्यों नहीं फंसते? 121 2014 के बाद से ईडी जांच कर रही है पॉलिटिशियंस के, उसमें से 116 विपक्षी पार्टियों के क्यों है? अब तमाम सवाल उठेंगे क्योंकि बात निकलेगी तो दूर तलक जाएगी। और साध्वी को जो लिया है अनादि सरस्वती को, ये स्वतंत्रता संग्राम के जो बड़े सेनानी रहे हैं हेमू कालानी, उनकी बेटी है, ममता कालानी असली नाम है इनका, और ये सिंधी समाज से आती है। और जिस सीट से ये टिकट मांग रही है वहाँ भी सिंधी बड़ी संख्या में रहते हैं। तो साधु संत देखिए थोड़ी सियासत तो करते ही हैं और वो भी वोट बैंक के हिसाब से भी आकलन करते हैं। अब साध्वी है, हर जगह 50% महिलाएं हैं, कहीं से भी चुनाव लड़ लो 50% महिलाएं अगर आपको वोट देने आ जाती हैं, उसका एक बड़ा हिस्सा आ जाता है, तो आप चुनाव निकाल ले जाएंगी। फिर जिस पार्टी में जाएंगी उसका एक आधारभूत वोट रहता ही है। लेकिन फिर भी देखिए सीट कितनी सफाई से छांटी गई है। अब एक समझ में नहीं आ रहा कि BJP ने एक साध्वी को कैसे जाने दिया, ये भारी गलती BJP ने कैसे कर दी। क्या उन्हें लगा नहीं कि साध्वी को हम टिकट नहीं देंगे तो अशोक गहलोत चाल चलकर साध्वी को अपनी तरफ ले सकते हैं और BJP का जो पूरा हिंदुत्व प्लैंक है वो राजस्थान में उसको फेल करने की कोशिश कर सकते हैं, या कम से कम एक तोड़ के रूप में साध्वी को सामने रख सकते हैं। और जैसा मैं 2-3 बार पहले भी कह चुका कि महिला एक साध्वी का कहना महिला वोटरों को ज़्यादा प्रभावित करेगा या नहीं करेगा, अपने आप में एक बड़ा सवाल है। शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, घंटी जैसी आकृति दबा दीजिए।